जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel AVTAR STUDY में। मैं आशुतोष आज आपके लिए लेके आया हूँ समय और कार्य के इस श्रृंखला में भाग तीन। आज समय और कार्य का तीसरा दिन है, जिसमें आज का टॉपिक भी एग्ज़ाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम आपके लिए वही क्वेश्चन लेके आते हैं जो एग्ज़ाम में बार-बार पूछे गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। आज का हमारा टॉपिक का पहला प्रश्न, आज के टॉपिक का पहला प्रश्न, इसमें क्या होता है इस तरह के प्रश्न में, जब कोई व्यक्ति उसके कार्य करने का दिन दिया होता है, दूसरे व्यक्ति का दिया होता है। अब जब कोई व्यक्ति काम छोड़ के चला जाता है तो जो शेष व्यक्ति बचता है वह शेष कार्यों को कितने दिन में कर लेगा। इस तरह के प्रश्न जब एग्जाम में आते हैं तो आप गलती कर देते हैं या छूट जाता है, तो आज के बाद छूटेगा नहीं और आप हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहेंगे और सीखते हैं कि छोड़ के जाने वाले व्यक्ति पर कैसे सवाल बनते हैं और किस किस तरह के बनते हैं। पहले प्रश्न को ध्यान से पढ़ते हैं, फिर लगाते हैं। ए एक कार्य 18 दिन में और बी उसी कार्य को 15 दिन में कर सकता है। बी ने वह कार्य 10 दिनों तक करके छोड़ दिया, तदनुसार ए अकेले शेष कार्य को कितने दिनों में पूरा कर पाएगा। प्रश्न में कहा है कि एक व्यक्ति ए है, किसी काम को 18 दिन में कर सकता है, एक व्यक्ति बी है जो उसी काम को 15 दिन में कर सकता है। अब देखिए दोनों की कार्य क्षमता निकाल लीजिए। सबसे पहले कार्य क्षमता, तो काम कार्य क्षमता निकालने से पहले हमें एक संख्या माननी पड़ती है जो उसका काम कितने यूनिट काम है वो निकालना पड़ता है। तो इसको कहीं से मानना नहीं है, सिर्फ ये देखना है कि 18 और 15 का एलसीएम कितना बनेगा। तो जैसा कि 90 बनेगा, तो 18 पंचे 90, 15 छक्का 90। तो यहाँ से पता चल गया कि ए की कार्य क्षमता 5 है और बी की कार्य क्षमता 6 है। अगर ए की कार्य क्षमता 5 है तो उसे 18 दिन लगता है, और जबकि बी की कार्य क्षमता ए से ज़्यादा है तो उसे कम समय लग रहा है। देखिए 15 दिन का ही समय लग रहा है यहाँ से। तो प्रश्न हमारा बन गया है, जो भी प्रश्न है उस हिसाब से हमने ये सॉल्व करके निकाल लिया। यहाँ की क्षमता है, ये हमारा कुल यूनिट काम है, कितने यूनिट कुल, ठीक है, और ये दिन है। अब हिसाब से यहाँ पे प्रश्न में दूसरी लाइन में कहा कि बी ने वही कार्य 10 दिनों तक करके छोड़ दिया। बी ने 10 दिनों तक काम किया, उसके बाद छोड़ दिया। अब शेष अकेला उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर पाएगा। तो देखिए सबसे पहले बी ने दस दिनों तक, दस दिनों तक कार्य किया। भाई कितना काम हुआ है, कितने दिन तक किया है? दस दिनों तक। उसकी कार्य क्षमता कितनी है सर? बी की कार्य क्षमता कितनी है? छः, और गुणा कर दीजिए कितना आ गया? साठ। यानी कि उसने साठ यूनिट काम कर दिए दस दिनों में। देखिए दिन का समय का उसकी क्षमता से गुणा करने पर पता चलता है कि यूनिट कार्य, कुल कार्य उसने साठ यूनिट, अभी तक उसने दस दिनों में साठ यूनिट काम कर लिए। अब शेष कार्य, अब निकालते हैं शेष कार्य। क्यों? क्योंकि तभी तो शेष काम पर ए अकेला करेगा काम। जी हाँ, तो कुल काम नब्बे यूनिट था, जिसमें से बी ने दस दिनों तक काम करके साठ यूनिट काम खत्म कर दिया। बचा कितना? तीस यूनिट। तीस यूनिट काम अभी हमारे पास शेष है, जिसको ए अकेला करेगा तो कितने दिन पूरा कर लेगा? अब देखिए ए अकेला उस काम को कितने दिनों करेगा, ठीक है, ए अकेला कितने दिनों में करेगा? तो हमारे पास काम अब कितना बचा है? तीस यूनिट, और ए की कार्य क्षमता कितनी है? पाँच यूनिट। यहाँ से देखिए ए की काम करने की क्षमता है वो पाँच है, ठीक है। तो पाँच से भाग देंगे तीस में तो आएगा छः, यानी कितना आ जाएगा? छः दिन। इस तरह से हमारा विकल्प ए नंबर सही हो जाएगा। ए तीस यूनिट जो शेष काम बचा है, अपनी कार्य क्षमता उतनी पाँच है, पाँच से भाग दे देंगे तीस में तो छः आ जाएगा, यानी कि छः दिन का समय लगेगा, ठीक है। जैसे हम निकालते क्या है, चाल बराबर दूरी बटा दूरी बटा क्या निकालते हैं, समय। तो अगर समय पूछे तो आप क्या करते हैं, समय जब पूछता है तो आप करते हैं दूरी बटा चाल। यहाँ पर यानी कि यहाँ पर देखिए काम कितना है उसको रखते हैं अंश में, वही चीज़ है। समय निकालना है तो समय एक द्वारा काम कितने दिन में समाप्त कर सकता है, तो यहाँ दूरी है बस, यहाँ पे क्या है, काम है, यहाँ पे स्पीड है, यहाँ पर कार्य क्षमता है, बस दोनों देखिए सेम है कि नहीं है सेम, बिल्कुल वही फार्मूला है, कुछ अलग नहीं है, कहीं से अलग कुछ नहीं आया है, बस समझने की बात है, तार्किक बातें हैं। जी हाँ, तो यहाँ से हम इस तरह इस प्रश्न को solve कर लेंगे। हमारे बताने में time लगता है, आप इस चीज़ को स्पीड में करेंगे, ये सब जो आप लिख रहे हैं हम ये नहीं करेंगे तो फटाक से आ जाएगा। बस समझ लीजिए इतना काम किया, इतना शेष है, अब इसकी एक ही कार्य क्षमता से भाग दिया, फटाक से छः आ जाएगा। जी हाँ, तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
आपके सामने आज का है दूसरा प्रश्न, ये भी पिछले प्रश्न की तरह ही कुछ है, इसे भी सॉल्व करेंगे। जिन परीक्षार्थियों को पहला प्रश्न अच्छे समझ में आ गया हो वो दूसरे प्रश्न का जवाब दें। प्रश्न है, ए एक कार्य को 20 दिनों में कर सकता है जबकि बी वही कार्य 12 दिनों में कर सकता है। बी ने वह कार्य केवल 9 दिनों तक किया, उसके बाद ए शेष कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकेगा? यानी कि ए 20 दिन कर सकता है, बी वही काम 12 दिन में कर सकता है। अब देखो ए और बी की कार्य क्षमता निकाल लीजिए। तो सबसे पहले क्या निकलता है, एलसीएम। बारह बीस का एलसीएम कितना आएगा सर? साठ आएगा। जी हाँ, साठ आ जाएगा। अब ये साठ क्या है? कुल यूनिट कार्य है, टोटल कार्य है, कितने यूनिट? साठ। यहाँ से कार्य क्षमता निकाल लीजिए, बीस से भाग देंगे साठ में तो तीन आएगा, इसकी कार्य क्षमता आ गई। और अगर बारह से भाग देंगे साठ में तो आ जाएगा पाँच, यानी कि इसकी कार्य क्षमता आपकी पाँच आ गई। ठीक है, अगर वही चीज़ है दूरी में समय से भाग देंगे तो स्पीड आ जाती है चाल, यहाँ पर क्षमता आ जाएगी, बात एक ही हुई। यहाँ पर ए की कार्य क्षमता तीन है, बी की कार्य क्षमता पाँच है। ठीक है, उसके बाद कह रहा है प्रश्न में दूसरी लाइन में कि बी ने वह कार्य नौ दिनों तक किया, बी ने वह कार्य नौ दिनों तक किया है और उसके बाद छोड़ देता है, शेष कार्य ए कितने दिनों में करेगा। तो बी द्वारा बी द्वारा किया गया कार्य नौ दिनों में कितना हुआ? नौ दिन काम करता है, कार्य क्षमता बी की पाँच यूनिट है, तो पाँच से गुणा कर दीजिए, नौ पचे पैंतालीस, यानी कि उसने पैंतालीस यूनिट काम कर दिए। भाई बचा अब कितना काम है, उसी पे तो ए काम करेगा। तो शेष कार्य कितने हैं, शेष वर्क अब कितने बचे हैं? साठ टोटल थे, पैंतालीस पे काम हो ही गया है ए बी द्वारा, सॉरी बी द्वारा, पंद्रह यूनिट अब काम शेष बचा है। अब पंद्रह यूनिट पे काम कौन करेगा, ए करेगा। जी हाँ, तो ए द्वारा जब काम किया जाएगा तो ए द्वारा जब काम किया जाएगा तो समय कितना लगेगा, यही निकालना है। तो अब बताइए काम कितना बचा है, पंद्रह। ए काम करेगा, उसकी कार्य क्षमता कितनी है सर, यहाँ से देखिए तीन है, तो तीन से भाग दे दीजिए तो कितना आ जाएगा, पाँच। यानी कि ए द्वारा अब शेष काम पर अगर अपने तीन यूनिट से कार्य करेगा तो उसमें पाँच दिनों का समय लगेगा। इस तरह से हमारा कौन सा विकल्प सही हो जाएगा सर, हमारा विकल्प ए नंबर का सही हो जाएगा, पाँच दिन।
तो बहुत ही अच्छा प्रश्न था, आप समझ गए होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ऐसे ही हमारे साथ धैर्य बना के रखिए, एक से बढ़ के एक आप हमारे साथ सवालें सीखते रहेंगे। तो प्रश्न है, पी और क्यू एक काम को क्रमशः पंद्रह और दस दिन में समाप्त कर सकते हैं। क्यू काम शुरू करता है और पाँच दिन बाद छोड़ देता है। पी उसे कितने दिनों में पूरा कर सकता है? जी हाँ, पी और क्यू एक काम को पंद्रह और दस दिन में समाप्त कर सकते हैं, यानी कि जब पी एक काम कर सकता है पंद्रह दिनों में और क्यू वही काम को दस दिनों में कर सकता है। क्यू उस काम शुरू करता है और पाँच दिन बाद छोड़ देता है। क्यू काम शुरू कर देता है, पी उसे कितने दिनों में पूरा कर देगा? जी हाँ, तो प्रश्न भी बहुत ही शानदार है। आपका तीसरा प्रश्न भी बहुत ही अच्छा है। तो क्यू द्वारा काम कितने दिन किया गया? सिर्फ पाँच दिन किया गया। अब देखिए, पहले तो कार्य क्षमता निकाल लीजिए, उस बिना कार्य क्षमता निकाले तो कुछ हो ही नहीं सकता। तो दस पाँच का एलसीएम निकाल लेते हैं तीस, और पंद्रह से भाग देंगे तीस में तो दो, यानी कि मान लेते हैं कि दो उसकी कार्य क्षमता है। दस से भाग देंगे तीस में तो कितना आ जाएगा सर, भाग दीजिए, कितना आएगा तीन। क्योंकि कार्य क्षमता तीन हो गई। क्यू काम शुरू करता है और पाँच दिन बाद छोड़ देता है, तो क्यू काम शुरू करेगा और पाँच दिनों तक काम करने के बाद छोड़ देता है। तो क्यू द्वारा किया गया काम कितना है? क्यू द्वारा किया गया काम कितना है सर? क्यू द्वारा काम किया गया कितना सर है? तो क्या करेंगे, क्यू पाँच दिन तक काम करता है और अपनी उसकी कार्य क्षमता कितनी है, क्योंकि तीन है तो तीन से गुणा कर दीजिए, यहाँ पे आ जाएगा तीन, कितना आ जाएगा, तीन से गुणा कर दीजिए, तीन है पंद्रह, यानी कि वो पंद्रह यूनिट काम किया। अब शेष कार्य पर पी उसे कितने दिन में पूरा करेगा? तो भाई तीस काम थे, शेष कार्य निकाल लीजिए यहाँ से, तीस यूनिट काम थे, क्यू ने पाँच दिनों तक काम करके पंद्रह यूनिट कर दिया। तीस टोटल में से पंद हो गए काम पंद्रह थे, यानी कि पंद्रह आ जाएगा। यानी कि अब जो काम बचा हुआ है वो पंद्रह यूनिट का काम बचा हुआ है। पी उसे कितने दिनों में पूरा कर सकता है? पी उसे कितने दिनों में पूरा कर सकता है? तो पी द्वारा, अब पी द्वारा जो समय लिया जाएगा वो कितना लगेगा, पी द्वारा कितना टाइम लगेगा, कितने दिन लगेंगे? तो काम बचा है पंद्रह यूनिट अब, और पी की कार्य क्षमता कितनी है सर, यहाँ से देखिए दो यूनिट है, दो से भाग दे दीजिए, यानी कि साढ़े सात दिनों में वह काम को कर लेगा।
तो कौन सा विकल्प हमारा सही हो जाएगा? हमारा विकल्प डी नंबर का सही हो जाएगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है, समझना चाहें तो आप इसे बस समझ कर इसे तीस सेकंड में लगा देंगे, और ज़्यादा समझ गए होंगे, ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे तो ये मुजबानी भी सवाल आ जाएगी। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। बहुत ही अच्छा शानदार प्रश्न है। और ये परीक्षा कोई भी प्रश्न हो जो हम यहाँ लेकर आते हैं, आपको पता ही, मैंने बार बार बताया है कि जब हम कोई प्रश्न आपको पढ़ाते हैं यहाँ पर वीडियो के माध्यम से, हमने जितने भी आज तक प्रश्न लेकर आए हैं वो कहीं ना कहीं एग्ज़ाम में आए हुए होते हैं। आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, शुरू से अंत तक आप बने रहिए और अपने दोस्त यारों में इसे शेयर करिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, ए और बी किसी काम को क्रमशः दस दिन पंद्रह दिन में कर लेते हैं। दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, परंतु दो दिन काम करने के बाद ए काम छोड़ दिया। ज्ञात कीजिए कि शेष काम बी ने अकेले कितने दिनों में पूरा किया। सर सबसे पहले सवाल में ये दिया है कि ए दस दिन में काम कर लेता है, वही काम पन बी जो है पंद्रह दिन, बी वही काम पंद्रह दिन में कर लेता है। तो सबसे पहले तो कार्य क्षमता निकाल लीजिए, तीस आएगा यानी तीस यूनिट काम है, दस तीन तीस, ये तीन के स्पीड से काम करता है, ये पंद्रह दूनी, ये दो के इसकी कार्य क्षमता है। दोनों एक साथ काम शुरू कर देते हैं, दो तीनों तक काम करते हैं, यानी कि अब कह रहा है कि ए और बी दोनों एक साथ शुरू करते हैं काम, दो दिन तक करते हैं, तो ए बी द्वारा दो दिनों में किया गया काम कितना है। ए बी द्वारा मिलकर जब काम करते हैं दो दिनों तक, कितने दिन काम करते हैं? दो दिन, और दोनों की कार्य क्षमता दोनों अब भाई तीन दो पाँच हो जाएगा, क्योंकि दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, एक तीन के स्पीड से काम कर रहा है, एक दो की कार्य क्षमता से काम कर रहा है, एक तीन के कार्य क्षमता से, तो दोनों मिलकर पाँच की कार्य क्षमता से काम करेंगे, और काम दो दिन तक किया तो यानी दस यूनिट का उन्होंने काम समाप्त कर दिया। अब बताइए शेष काम कितना बचा है? भाई शेष काम कितना बचा है? तीस यूनिट का काम था, दस समाप्त कर दिया दोनों मिलकर, अब बीस यूनिट का काम बचा है। कितने यूनिट काम बचे हैं? बीस का यूनिट। अब कह रहा है कि जब ए ने काम छोड़ दिया, अब देखो ए ने काम छोड़ दिया, मान लो दो दिनों तक तो काम किया, अब आज के बाद ए दो दिन बाद, भाई दो दिन बाद काम छोड़ दिया, तो दो दिन तक काम कितना हुआ? दस यूनिट, शेष काम बीस यूनिट। अब बीस यूनिट पे काम होने हैं, अब ए ने काम छोड़ दिया है, ठीक है, ए ने काम छोड़ दिया है, बीस यूनिट पे अब काम करने हैं। अब ज्ञात कीजिए कि शेष काम बी अकेले कितने दिनों में कर लेगा। अब शेष काम जो है बी कितने दिनों में कर लेगा, बी का टाइम निकालना है भाई, बी कितने दिनों में कर लेगा। तो काम देखिए बीस यूनिट है, शेष काम 20 यूनिट है जिस पर बी का काम करना है, और बी की कार्य क्षमता कितनी है सर? बी की कार्य क्षमता कितनी यहाँ से? दो है कि नहीं है? जी हाँ दो है, क्योंकि दो ही तो बच रहा भाई, बी तो ही बच रहा है लास्ट में काम करने के लिए, इसलिए बी की कार्य क्षमता से भाग देंगे तो 20 में दो से भाग देंगे तो 10 आ जाएगा। यानी कि 10 दिन का टाइम लगेगा शेष काम को करने में। अब देखिए इस तरह के प्रश्न एग्जाम में जब आते हैं ना तो आप छोड़ देते हैं या तो गलती हो जाती है, लेकिन सर इसे सीख कर अपनी गलती को सुधार सकते हैं और यहाँ पे ऑप्शन हमारा दस सही हो जाएगा। गलतियों को अपने सुधारिए। जिन परीक्षार्थियों को ये पहली बार पढ़ रहे हैं वो और ध्यान समझें, उनके लिए एक सलाह है कि वो दोबारा वीडियो को देखें। अगर दोबारा देख लेंगे वीडियो तो और भी अच्छे से जो भी आपका मिस हो रहा है, जो चीज़ें बातें नहीं समझ में आ रही वो समझ में आ जाएंगी। तो चलते हैं, बढ़ते हैं आज के अंतिम प्रश्न की ओर। आज का अंतिम प्रश्न है वो भी बहुत ही शानदार है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। प्रश्न है, राम श्याम मोहन एक नाली की खुदाई अलग अलग दस, बारह और पंद्रह दिनों में पूरी कर लेते हैं। तीनों एक साथ खुदाई शुरू करते हैं, परंतु दो दिन बाद श्याम खुदाई का काम छोड़कर चला गया। अब शेष खुदाई राम और मोहन कितने दिनों में करेंगे? जी हाँ, एक राम है और एक श्याम है और एक मोहन है। राम कोई काम दस दिन में कर सकता है, वही काम बारह दिन में श्याम करेगा, और वही काम मोहन जब पंद्रह दिनों में कर सकता है। देखिए सबकी कार्य क्षमता निकालिए पहले। तो पहले तो यहाँ पे जो एलसीएम निकाल लेते हैं, पंद्रह, बारह और दस का एलसीएम सर कितना आएगा? बारह, दस और पंद्रह का एलसीएम कितना आएगा? तो आप निकालेंगे तो साठ आ जाएगा। दस छक्का साठ, बारह से भाग देंगे साठ में तो ये पाँच आ जाएगा, और पाँच पंद्रह से भाग देंगे तो चार आ जाएगा। राम की कार्य क्षमता आपकी यहाँ से छः है, श्याम की पाँच है, ये आधा शाह है, और आपकी जो श्याम की है वो पाँच है, मोहन की चार है। ये कार्य क्षमताएं हो गई। प्रश्न में कहा है कि दो दिन तक सब तीनों लोग मिलकर काम करते हैं, पर दो दिन बाद क्या होता है, श्याम श्याम ये काम छोड़कर चले जाते हैं, ठीक है, श्याम द्वारा काम छोड़ दिया जाता है। तो दो दिन तक काम हुआ कितना ये निकाल लेते हैं। तो भाई A plus B plus C तीनों मिलकर काम कर रहे हैं, तो कितना काम किया भाई, कितना काम हुआ है, कितना काम हुआ है।
तो दो दिन तक काम किए हैं और तीनों लोग मिलकर, तो तीनों लोगों की कार्य क्षमता भी मिला दी जाएगी। तो यहाँ से जोड़ दिए छः चार दस पाँच पंद्रह, यानी कितना आ जाएगा तीस। यानी कि तीस यूनिट ये तीनों मिलकर दो दिन में तो समाप्त कर दिया। तो अब बचा कितना काम है, शेष काम कितना है, शेष कार्य कितना है सर? साठ कुल थे, तीस खत्म हो गए, घटा दीजिए, यानी तीस यूनिट का काम अब शेष रह गया है। अब तीस यूनिट का काम कौन करेगा? श्याम तो चला गया, राम बचा, मोहन बचा। ठीक है, तो राम और मोहन अब मिलकर काम करेंगे, राम और मोहन। अब जब राम और मोहन काम करेंगे तो कितना दिन का समय लगेगा? तो हमारे पास काम कितना है राम और मोहन के लिए? तीस यूनिट का काम है बटे, अब बताइए किससे भाग दिया जाएगा? कार्य क्षमता से भाग दिया जाता है, और कार्य क्षमता किसकी किसकी? राम और मोहन की। तो राम की कितनी है? छः है। मोहन की कितनी है? चार है। तो यानी इन दोनों को योग से छः चार दस, दस से भाग देंगे तीस में तो तीन आ जाएगा। यानी कि तीन दिन का अब वक्त लगेगा राम और मोहन को काम करने में, पूरा काम समाप्त हो जाएगा। अगर प्रश्न में पूछे कुल कितने दिन तक, कुल कितने दिनों में काम हुआ या कितने दिन लगे पूरे काम खत्म होने में, तो तीन दिन यहाँ पर और दो दिन यहाँ पर, तो यानी कुल कितने दिन हुए? पाँच दिन हुए। तो प्रश्न में ये तो पूछा नहीं है, तो यहाँ पर शेष काम का पूछा था, तो यहाँ से हमारा विकल्प डी नंबर सही हो जाएगा। उम्मीद है कि आप सभी परीक्षार्थियों को प्रश्न बहुत ही अच्छे समझ में आए हैं। तो वीडियो को यहीं ओवर किया जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।